हलो दोस्तो आप भी चाहते हैं अपनी शोट वीडियो पर थमने लगाना तो दोस्तो वीडियो को यह लाज तक देखते रहेगा दोस्तो आप जानते होंगे कि यूटूब जबसे अपनी शोट वीडियो का यह फ्यूचल लॉंच किया है तब से यह दिन प्रति दिन नए नए अपडेट ला रहा है क्योंकि यूटूब अपनी शोट वीडियो को यह काफी आगे तक यह लेके जाना चाहता है हो सके तो यह कुछी टाइम में यूटूब अपने शोट वीडियो का यह मुनेटाइजेशन भी ओन कर देगा दोस्तो मैं आपको एक बात बता दूँ कि आज कल के टाइम में जो यह अच्छा दिखता है वही भीगता है दोस्तो आप अपनी वीडियो को यह कितना भी अच्छे अच्छे कॉंटेंट के साथ बनाते हो लेकिन जो आपका कवर पेज है जो थमनेल है और जो आपका वीडियो के यह टाइटिल है उसको आपने अच्छे तरीके से नहीं बनाया तो दोस्तो ऐसे में कोई भी आपके व वीीडियो को जब भी अने स्ट करके अपहलूड करते हो उसके बाद जब आप वईट सबीडियो में जाते है तो आप अपर थंन लगाने का प्टां भी आपको दिखाई देता है और वहाँ पे आपने कई बार यार short वीडियो पे thumbnail भी लगाया होगा लेकिन जब आप अपनी वीडियो को यार public कर देते हैं लोगों तक यार share कर देते हैं जो आपका thumbnail होता है वो गायव हो जाता है वो वाँ से remove हो जाता है तो दोस्तो मैं इस वीडियो में आपको यार ऐसा एक यूनिक टेकनिक बताने वाला हूँ जिसकी मदब से आप अपनी short वीडियो में भी यार thumbnail लगा सकते हैं तो हम ऐसा की तरह जान लेते हैं हलो दोस्तो मैं उपबन आप देख रहें टेकनिकल लाइब पोस्त दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लाइब करियेगा चैनल के पाली बार आए हैं तो यार चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए क्योंकि आगे भी इस चैनल पे आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिल जाएगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो यूटूब स्ट वीडियो पे पर्मानेंट थमनेल लगाने के लिए जब आप अपनी स्ट वीडियो को यार इडिट करते हो तो ओहीं पे जिस भी आप थमनेल या फोटो के लगाना चाते हो तो आप एडि कर दीजिए जिससे वो थमनेल आपको कभी गायब नहीं होगा तो दोस्तो मैं आपको लाइप पूरूप देखा देता हूँ कि मैंने एक अपनी स्ट वीडियो पे यहाँ पे फोटो एडि किया था आप देख पा रहे होंगे और एक फोटो मेरी स्ट वीडियो पे लगा हुआ है और यह कभी यहाँ से गायब नहीं होगा तो इस तरह आप भी अपने फोटो को लगाना चाते हैं तो यहाँ वीडियो को लास तक देखते रहेगा आप देख पा रहे होंगे दोस्त जब मैं अपनी वीडियो को यहाँ एडिट कर रहा था तब ही उस फोटो को इस वीडियो में एड किया था आप देख पा रहेंगे यही वो फोटो है जो मैंने अपनी वीडियो में यार एड़ किया हुआ है तो आप भी इसी तरह आप अपनी वीडियो में उस फोटो को यार एड़ कर दिजे और एड़ करने के बाद इस वीडियो को सेब कर लिजे शेप करने के बाद आप जब भी आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं तो किस तरह थमने लगाना है चलिए मैं YT studio में आपको लेके चलता हूँ और लाइब पुरूब देखा देता हूँ कि किस तरह YT studio में इस thumbnail को आपको अपने वीडियो पे अपलोड करना है दोस्तो हमे यही वो वीडियो है जो मैंने आपको काइंड मास्टर में दिखाया था देख पा रहेंगे यहाँ पे फोटो भी एड हो चुका है तो चलिए हम इस पर किलिक कर लेते हैं फिर से हमको इस pencil वाले icon पे click कर देना है, click करने के बाद दोस्त आप देख पा रहेंगे कि यहाँ पे thumbnail लगाने का option आ रहा है, तो दोस्तो इस वाले option पे हमको click नहीं करना, उससे relative जो आपने उस video में add किया था, editing के time, तो देख पा रहेंगे, यहाँ पे बहुत सारे इसे photo या publish कर दिया था, और यह जो मेरा thumbnail था, यह परमानेट उस video पे add हो गया है, तो दोस्तो आप भी इसी तरीके से आप अपने thumbnail को यार लगा सकते हैं, और आपका thumbnail कभी गायब नहीं होगा, तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा, यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like करि यगा, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कर लिजिए,